दोस्तो टिप नमबर वन कभी भी बंदा देख कि उसके पीछे जो है आँख मीच के भाग मतले ना जैसे कि आपे मैं भागा और मैंने इसको बेशक मार तो दिया लेकिन अगर मैं आपने सरावने का ध्यान नी दिया तो तो अब बात करते हैं टिप नमबर टू की तो दोस्तो अगर आप कभी भी कोई दोमिनेशन या हाट पॉइंट खेलर तो याद रखो हमेशा प्रेडेटर मिसाइल जो है उन्ही प्यांक ऐसे गिर्थी है तो अब बात करते हैं टिप नमबर टू के टिप नमबर टू यह कहते हैं कि अगर आपके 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 कोई भी गणो स्नाईपर और बंद आपके स सामने एक डम सद है तो भाई आख मीच के चला दिया अग्रोबर क्या पता ऐसा परफेक्ट शोट लग जाए टिप नमबर फॉर हमेशा जब भी आपको एनिमी का यूए वी दिखे उसको सबसे पहले उडाना क्योंकि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आपके अनिमी को आप पता लग जाएगी और आपकी गुदी तोड़ देगा ऐसे टिप नमबर फाइफ अगर आपको ऐसा लगए कि आप अंदर वाले निमी को ऐसे नहीं मार सकते हो तो हमेशा भाई अपनी ऑपरेटर स्किल का यूज करना उसे कभी भी बचा के मत रखना क्योंकि वह आपके बा आ रहा हूं तो हमेशा स्नाइपर के साथ इसको जो है यूज करो टिप नमबर सेवन अगर आपको जो है डोमिनेशन में हमेशा भी पर अपना होल्डर रखना है तो बठाके वाली स्नाइपर यानिकी वाली स्नाइपर रखो और इधर इस बिलडिंग में आके एक सेटिंड देख लिया ना अपने इदर आके बैठ जाओ और बस आप यहां से जो है फायर करके जो है अराम से अपने अनिमीज को जो है नोग डाउन कर सकते हैं तो क्रैश मैप में अगर आपको हमेशा भी पर अपना होल्ड रखना है तो ही स्नाइपर लेकर आप बैठ जाओ और कोई औ अगर आप फाइरिंग रेंज में कभी भी इस बिल्डिंग में हो तो हमेशा अपने साथ टोफी सिस्टम रखना क्योंकि दर मोली आने के ऐसे चांसिस बहुत जादा होते हैं और फिर आप ऐसे अराम से बंदों के आतो जो ऐसे मर जाओगे तो दोस्तों ये था पार्ट वन पार्ट टू मैं जल्दी अप्लोड करने की कोशिश करूँगो तो अगर आपको देखना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और तागे आपको सबसे पहले पार्ट टू की नोटिफिकेशन मिल जाए तो भाई धन्यवाद आप देख रहे हो बीच्ट विनर ओफिशल